एक्जिट पोल आपने देखा होगा बीजेपी की सरकार एक बार फिर से बनती हुई नजर आ रही है जिस तरह का एक्जिट पोल निकल कर सामने आया है ये एक साइंटिफिक सर्वे है जो कि कई हजार लोगों पर किया गया इस पर आपका रियक्शन क्या है सर्व पृथम मैं न्यूज 18 को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूं और मैं यह कहना चाहती हूं कि इसमें किसी प्रकार की अतिश योगती नहीं है किसी प्रकार का मुझे सप्राइज एलिमेंट नहीं लग रहा है क्योंकि आदर्णिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी सब के दिलों पर जो है मुझे लगता है कि एक तरह से चाप छोड़ चुके हैं और तिबारा प्रधान मंत्री में तो डेवन जिस दिन इलेक्शन घोशेत हुआ है उस दिन हमारी पार्टी का संकल्प तो है ही परन्तु अपढ़ना यादव ने विशेशकर सभी चैनलों से यहां कहा था कि तिबारा प्रधान मंत्री के रूप में मेरा यहां संकल्प है हम सभी के लोग हैं कि हम प्रदान मंत्री जी को तिबारा प्रदान मंत्री का जो है यह संकल्प लेंगे और यह चार जून को पूरा दिखेगा हमें जी और आप लोगों के लिए कि मैं बहुत इर्दै से साधुबात करती हूं इर्दै से धन्यवाद देती हूं कि यह साइंटिफिक जो आपने यह सर्वे किया है यह लगता है कि जो जन्जन का विश्वास है हमारे प्रधान मंतरी जी के साथ यह उसी को परलिक्षित करता है जी अपरना जी जब आप बीज सभा का इलेक्षन है चार तारी को नतीजे आ जाएंगे उसके बाद में अपरना यादव खुद को पार्टी में कहां देखती है हमारी पार्टी में सब कुछ जो है सर्वोच जो टीम है हमारा जो शीर्श नेत्रतु है वही तै करता है और भारतिया जनता पार्टी में सभी के लिए स्थान है मैं समझती हूँ कि अपरना यादव को पार्टी जो है अपनी तरह से जहां भी ऐसे मिलेट करना चाहेगी मैं पार्टी के साथ खड़ी हूँ पार्टी ने जहां भी मुझे इस बार भी राजनीतिक रूप से जहां भी भेजा जो भी कहा मैंने किया है और मैं पार्टी के साथ जो है पूरे तनमंधन के साथ जोड़ी हूँ लेकिन अपरना जी इस मेंगा एकसिट पोल को लेकर विपक्ष के भी कई नेताओं से हमारी बात हुई समाजवादी पार्टी की कई सारे पॉलिटीशन से हमने जब इसको लेकर पूछा तो उन्होंने मान के बंदन हमेशा मुझे लगता है कि पप्पो मेकिंग पे जादा जो है फोकस करती रही है और आदरनी प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी ने जितनी बाते मैनिफेस्टों में कही है उसको डिट्टो करने का काम किया है जिज भी प्रदेश में भारतिय जनता क्यिक्स सरकारें हैं उसमें आप देखेंगे ऑपेक वरिश्व पत्रकार हैं आपके पास पूरा सर्वें टीम है लोगतंत्र का सबसे इंस्तंब हैं पत्रकार तो मैं समझतीकों कि सबको या पता है कि जितनी बाते हमने कई हमने नकिसी झाति दर्म पर ना किसी लिंग के आधार पर जो है बैद बाव किया ना प्रदान मंत्रे आवास-योजना ना विज्जद गाड देने में किसी तरीके का बैद बाव दिया ना अप्रदान बस्ते में चीजें लटकी हुई थी पड़ी हुई थी वहां प्रदान मंत्री जी यानि के विकास के दम पर फिर से सरकार बनने जा रही है बिल्कुल हम लोगों से बात्चित करते हैं विकास को लेकर जनता भी अपनी बात रखती है और काफी जादा संतुस्ट भी नजर आ र रहे हैं और लड़कों से नहीं मैं समझती हूं कि यहां देश जो है एक ऐसे व्यक्ति के हाथ में हैं जिसको मैं कह दूं कि वहां युग पुरुष के रूप में उभरा है पूरे विश्य में तो इसमें कोई अतिश्य योगती नहीं रहेगी और उनका नाम है शिप्रदान जो उनका नारा है सबका साथ सबका विकास वह पूर्ण रूप से इस पूरे चुनाओं में पूरे कारेकाल में परलिक्षित हुआ है जी चीक है लेकिन अपड़ना जी जब भी अखिलेश यादव से आपके बारे में सवाल पूछा जाता है हाली में आप आजमगर भी गई नहीं और दे देते हैं तो इसके पीछे आप क्या वज़ा देखती है मतलब जब भी आपको लेकर सवाल पूछा जाता खिलेश यादव को तो वह हमेशा जवाब देने से बचते नजर आते हैं यह बात आप उनसे पूछी है मैं इस पर कुछ नहीं कह सकती है यादि इसका जवाब आप भी नहीं देंगी अच्छा एक ही फैमिली में रहे कर आप बीजेपी में हैं मैं उनकी बात कैसे बोल सकती हो मैं किसी के मन का पढ़ने का काम नहीं कर सकती हो ना अच्छे चलिए य आंग्रेस के साथ गटपंदन किया है तो कह रहे है कि इस बार असी में से असी सीड़े नहीं आप लोग कह रहे हैं चार सो पार वो कह रहे हैं कि इस बड़ चार सो हर जाएंगे आप जैसे चैनलों के माद्यम से सब के सामने सभी भारतवासी हो के सामने और जो हमारा लक्ष है और जो हमारी सोच है पूरी तरह से धरातल पर ऊतरी है प्रणा양 योगी जी ने यहां पर मुंखे मंठी के होने के साथ-साथ प्रधान मंत्री जी का विजन सम्मान और सुरक्षा का विजन पूरे उत्तर प्रदेश में लागू किया है और मैं समझती हूं कि प्रधान मंतरी जी नरेंदर मोदी जी तिबारा प्रधान मंतरी बनने जा रहे हैं इसमें किसी भी प्रकार का डाउट फुलनेस नहीं है किसी भी प्रकार की अतिशियोक्ती नहीं है चीक है चीक है तो हबी चार जून का हमको इंतजार करना होगा लेकिन जो एक्जिट पोल में नतीजे आये हैं या जो सर्वे में सामने आया है उसमें बीजेपी की सरकार बंती हूं नजर आ रही है हमारे साथ में जूरने के लिए पढ़ना जी बहुत शुक्रिया आपका